हलो नमस्ते सर क्या शुब नाम आपका? सबाव मत बोल रहा हूं सर नवयूगा इंजिनिरिंग कमपनी लिमिटेट से सर देखें मैं मेरा टेलिफोन जो है उस स्पिकर पे रखा है ताकि मेरे साथ जो लोग बैटे हैं वे भी आपकी बाते सुनना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं सभी आपके और आपके सभी साथियों को बढ़ाई देता हूं एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाएं और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूं कि वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साथ मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठीन था तिकि ये केदारनाद बाबा की बद्रिनाद बगवान की उक्रुपा रही कि हम सब स्वकुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है आप लोग ने बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई और एक दुसरे का होसला बनाए रखा ये सबसी बड़ी बात है क्योंकि ऐसे समय येने रेलवे के डिबे में भी साथ साथ चलते हैं तो कभी तो तू तू में में हो जाती है लेकिन उसके बावजूद भी आपने इंसारा धैरे रखा मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था मुख्यमंत्री जीसे भी लगातार संपर्ण में रहता था मेरे पीमों के वेबसर वहां करके बैठे थे तो जानकरिया रहती थी लेकिन चिंता तो कम होती नहीं है जानकरियों से तो समादान तो होता नहीं है लेकिन मैं सच मुझ में आपके माध्यम से वहाँ जितने भी हमारे स्रमिक साथी निकल करके आए है सबको और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है ताकि इस संकर की घड़ी से बाहर निकल करके आए है आप कुछ करना चाहेंगे जी सर मैं कुछ करना चाहूंगा सर महां बताईए मैं का रहा हूं कि सर हम लोग आज का दिन लेके सर अठारा दिन तक टंदमें हम लोग से ऊसा सर LA चिन हम लोगों को एक दीन मी कुछ आईसा एhसास नहीं हुगत कि हम लोगों कुछ ऐसी कंजोरी और या कुछ आईसा घबराहत हो रहा है ऐसा कुछ लिए क्योंकि सब मृति म्यंबर्सते सर और सब अधर अधर सब भाई के जिए से रहते थे, किसी को भी कुछ हो तो हम लोग एक साथ रहते हैं, कुछ भी प्रोब्लोम होने से कोई दिकत नहीं था. खाना आता था, खाना भी सब बिल जुल के बाठ के सब एक जग़ा हम लोग खाते हैं. और रात में खाना खाने के बाद वी जितने भी हमारे आजमी से सबकों में बोलता था हम कि चलो एक बार है, मतलब टानल का जो हमारा लेंध है सर 2.5 मिंटर हो गया सर, ऊसमें हम लोग टालते थे सर, और मॉर्निंग का जब समय होता था तो हम अपने बंदो से बोलते थे कि दे पर जाने का कोई ऐसा है तीज है नहीं तो अंदर में हम लोग अपना घुंते तरते थे और हम सर सबसे शुक्रियादा करेंगे सर उत्राखंड सरकार की सर जिसने हमारे साथ इतना अच्छा विवार किया सर और हमारे मानिय मुख्र मंत्री धामी साथ हमसे बराबर उनका भी बहुत बहुत शुक्रियादा करेंगे सर हम लोग का बराबर हांचा लेते थे सर फोन करते थे और आगधान से इयुक्न तुनुक्तव. पुरा समय वहां रहे और वे बिलकुल डिसिप्लिन जैसे उनकी जो सोल्जर वाली ट्रेनिंग है ने वो पूरी ट्रेनिंग इस बार उन्होंने दिखाई जी सब जी सब लेकिन मैंने मैंने सुना कि आप में से कोई योगा भी जानता था योगा वगरी भी करते थे आप के साथ और कोन है जो बात करेंगे सर दहीं नमश्वार म् निखी कि आप दोणों ने जो लिडर्सिप दी और जो तिंप स्पूरिट दिखाया मुझे तो लगता है शायद कभी किसी उनिवर्सिटी को एक केस्ट्रेडिक तैयर करना पड़ेगा कि गबर सिंग नेगी गाउं का वेक्ति उसमें वो कौन सी लिडर्सिप क्वालिटी है कि इसे संकट के समय में भी पूरी टीम को समाला और आप तो लोकल होने के कारण आप बहुत असानी से चीजे समझा भी पा रहेते तो मैं आपके तरफ से सुनना जाओंगा कपर हमारे कॉन्टेकर में बराबर बने रह दे जाए और हमारी कमपनी की पूरी कमपनी की टीम लगी भी थी इसने बराबर हमारे हुस्टा पढागे रखाए उन्हों तक पर डेए-डी-णाप उन्हें नहीं ? आप जैसे हमारे देश के परदानमंद दिने आप जो है जब बहार से हमारे देश के अधर कंड़ी आप लोग खीच के आप इंसान को बचा कि ला सकते हैं तो हम तो अपने घर में थे इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं से यहां पर हमारे भगवान बहुत बश्वास्ता और उन खट लुकिन में उक्त जो हैं आपको साहिज अंदर आंदाद नहीं होगा आपके परिवार के सब लोग बहुत दुखी थे पुरा देश 140 करोड देश के लोगों को चिंता थी और सुबह साम जो भी मिलता था तो मुझे यही पूता था कि मोदी जी क्या खबर है यह कब निकलेंगे क्या होगा सामन्य नागरिक भी मिले से ही सवाल पहले पूछता था और लेकिन मैंने देखा कि आपके सब परिवार जनों ने सामन्य नागरिक से मैंने देखा है कि जब भी ऐसे संकर राता है तो परिवार के लोग बहुत ही गुशा करते हैं परिवार के लोग बहुत ही और चिंता और बढ़ जाती है तो आपके परिवार के जन भी सचमुच में बधाई के पात्र हैं कि उन्होंने सचमुच में सहियम बरता और इस सारी प्रोसेस को सहयोग किया उन्होंने चिंता होना बहुत स्वाबाविक है ऐससे कोई थे जिसको पहले कभी मुसिबत जेनली पड़ई हों काम करते करते वेसे अंदर कोई थे जिससे कोई अनुभव काम में आये हो करते लेकिन ईसने इस तो स्यूंन वह भी लगाता तब से हमारे साथे बने हैं बाहर चे उन्होंने हमारा बहुत होस्वा बढ़ाता रहा बाहर वालों के तो संपर्ग में में लगाता रहा क्योंकि मैं जानकारी रहती थी मैं चाहूंगा साब मुझे बताया कि आप सभी साथ में बैटे हो मेरा पहला आगरता कि वहां सारी एंबुलेंस वैन खड़ी रहे और सबको पहले एक बार हस्पिटाइज किया जाए लेकिन मुझे तुरन डॉक्टरों ने बताया कि इन लोगों की तब्वेश इतनी बढ़ि कहां से हो मिर्जयपुर से हैं चलिए मैं भी उपी वाला हूं है जी सर अच्छै बताईए अखिलिश अप को आपको क्या कहना है बताईएी जिसर हमको कहना इस ओ JUL Monate से सिंसर कि हमारी जितनी बी टीम लगी हुई थी सर पुसकर सिंगaaaa सबस्क्राइब करने अधर बाकि एंदर में खाने में वोग और हैं 6 निकले हम लोग को सबसे जादा खूसी वह और देस को फूसी है तो दुनिया नेता भी उतरः खणके गतना को ले करके शिनता अपने अपनिव्यक्त करते थे तो सारी दुनिया को चिंता होती है कोई सी भी इसे घटने में तो सारा इंदुस्तान आपके साथ था और आप लोगों ने लेकिन अंदर आपको दिन रात का तो पता चलता नहीं होगा जब तक वो छेद नहीं हुआ जाने को Sum chỉ वालों का इसारी वालों ने सर्व लोगको सर्भ यह चैजर वगरऑ करते हैं तो तुपूटाल सेफर नहीं मुझे जब वो पहली बार छेट करकर के चीजे भेजना शुरू किया तो मुझे लगा गब हम समाल पाएंगे क्योंकि तब तक मुझे चिंता थी क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जब सुरिय का प्रकाफ नहीं मिलता है तो स्थिती बिगणना शुरू हो जाती है आपने से कोई साथी दा उसका भाई तो कह रहा था दो तिन दिन पहले कि बस मैं तो यह निकलते उसको घर ले जाऊंगा अब मुझे या काप करने रही दे रहा है जी सर वो तो है सर मतलब अब बाई भी है सर वहाँ पे जी सर जी सर नमस्कार सर मैं सोनुकुमार साथ बोल रहा हूं सर सोनुकुमार जी बताईए कहां से हैं आप मैं सर बिहार से हूं सर कहां से बिहार से बिहार में छपरा जिला से हूं सर अच्छा ये बताइए बहुत बहुत धन्यवाद सर यहां के जितने भी लोग है जितने भी यहां पे जितने भी कारेकार्टा है हमारे कंपणी से लेके जितने एंडी आरे फिस्टी आरे जो भी है सर हमें बोग्त कब से हमे लिए विर समय सहाईता प्रतान की गई जब मन उबने लगहा हम लोग लगा है सकी यहां पर बहुत बुरा फलिंग कर रहे हैं तो हमारे घर से भी इननोंने ऐसे स्वudadha कि हमपूर्ण से बात कर सके जिसे अए महरा नलका रता था सेथ लेकिन फिर भी भाई ये बहुत चिंता का समय था आप लोग ने अच्छा आपने आपको समाला क्योंकि ये बहुत पताने कुछ बुरा हो जाता तो पताने इम तो क्या कर सकते थे यानि अंदर इतनी चिंता होती थी सबको पुरे देश में चिंता होती थी लेकिन आप लोगों ने जो हिंबत बनाई है वो आने वाले दिनों में भी देश के कई नागरीकों को ये प्रेणा देगी को एक संकट के समय हमने ऐसा क्या करना चाहिए ये जरा अंदर तो आएगा सबको सब्सक्राइब ली ethic उनले गारीको healing हमने इस्वर का धन्यवाद किया बाकि जितने भी लोग ऑहां पे है खासकर हमारे पुशकर सिंग धामी जो हमारे इस उत्राखंड सरगार के मुख्यमंत्री हैं सर उनका तहर दिल से हम सब धन्यवाद करते हैं कि इस मुश्किल की घड़ी में सारे उत्राखंड के लोग सारे देश हमारे साथ खड़ाता सर देखिये आपके परिवार के तपस्या भी काम में आई हैं प्रमात्मा के आशिद वाद भी काम में आये हैं और 140 करोर देश वासुए की दोवा भी काम में आये हैं और कौल मिला करके, सब इस संकर से निकल करके भार आये हैं, तो मेरी आप सब को बहुत सबकामना है, मैंने मुखिमें तीय को कहा है, की आगे अगर आप घर न जाना चाहते हैं, कोई ववस्ता करनी है, क्योंकि मैं medical check-up पहले चाहता था क्योंकि कोई तकलिब नहों लेकिन अब मुझे डॉक्टरों ने बताया कि साथ बहुत सभी 41 के 41 लोग तबियत उनके अच्छी हैं कोई problem नहीं है तो आगे जैसा ही आपकी टीम चाहेगी वैसी सारी व्यवस्ता हैं हमारे मुख्यमेंद्री जी चिंता कर रहे हैं तो मेरी आप सब को बहुत सुब कामना हैं और आपके परिवार को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई देना और आप लोग स्फस्त रहें और इसी प्रकार एक टीम बना करके हिम्मत के साथ आगे हम बढ़ते रहें और आप भी देश के लिए एक प्रेड़ा बनते रहें यही एक मेरी हमेशा प्रातना रहेगी और कभी मिलने का मुका मिलेगा तो जुरूर याद करूँगा लेकिन मैं तो आज वैसे मुझे आज इतना आप लोग इतने दिनों के बारा इतना समय आपका लेना नहीं चाहिए था लेकिन मैं अपने उमंग को रोक नहीं पाए इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात देर हो गई है लेकिन मैं आपसे बात करूँ क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप के पहले बात करना नहीं चाहता था और मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता था तो मैंने सोचा चलो रात को ही बात कर लूँ आपसे जी सर जाहिन सर जाहिन वहींा सबको बहुत बहुत शुक्तामि रात बाध की बात मता के जाए पर पके जो नारे हैं देश सुनकर का आज बहुत ही प्रभावित हो जाएगा बहुत बहुत सुक्वावदा थैंक यू